तो नमस्कार स्टूडेंट, आज की जो मैं वीडियो में लेकर के आया हूँ ये USB कनेक्टिविटी के बारे में। सबसे पहली बात क्या है कि दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हम किसी भी मोबाइल फ़ोन में यदि सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम को रिपेयर करना चाहते हैं तो सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम को रिपेयर करने का मतलब होता है कि हमारा जो भी मोबाइल फ़ोन आता है उस मोबाइल फ़ोन के अंदर का जो USB जैक है ना, ये जैक दोस्तों प्रॉपर होना चाहिए। अगर ये जैक प्रॉपर नहीं होगा तो हमको समझ लीजिए सॉफ्टवेयर रिपेयर करने में 100% प्रॉब्लम आएगी। बहुत ऐसे हमारे लोग होते हैं जब मोबाइल फ़ोन आता है उनके पास सॉफ्टवेयर करने के लिए तो मोबाइल फ़ोन को लेते हैं और कंप्यूटर से कनेक्ट कराते रहते हैं, लेकिन जब कंप्यूटर से कनेक्ट कराते हैं तो उनका मोबाइल फ़ोन कंप्यूटर से कनेक्ट नहीं होता। अब कनेक्ट क्यों नहीं होता, वो लोग परेशान होते हैं, कहीं ड्राइवर नहीं काम कर रहा है, कहीं टूल नहीं काम कर रहा है, कहीं ये नहीं काम कर रहा है, कहीं वो नहीं काम कर रहा है। वो अपने दिमाग में बहुत दस तरीके के क्वेश्चन लिए बैठे रहते हैं, लेकिन वो ये नहीं सोचते कि अगर हमारे मोबाइल फ़ोन में अगर USB की कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम आएगी तो भी हमारे मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर नहीं डलेगा या उस मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम को हम लोग रिपेयर नहीं कर सकते। तो चलिए दोस्तों आज हम लोग सीखते हैं कि USB की कनेक्टिविटी क्या होती है, कैसे हमारा मोबाइल फ़ोन कनेक्ट होता है, या मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर डालते समय कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम आती है तो उसको हम लोग कैसे रिपेयर करेंगे, उसके बारे में आज मैं आपको वीडियो देने वाला हूँ। ये वीडियो मेरे पास बहुत ऐसे लोग हैं जिन लोगों ने कमेंट किया हुआ है कि सर मेरे पास ये मोबाइल फ़ोन है और इस मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम है और हम लोग इस मोबाइल फ़ोन को कंप्यूटर से कनेक्ट करा रहे हैं तो कंप्यूटर से कनेक्ट नहीं हो रहा है, तो ज़रा सर मुझे इस टॉपिक के ऊपर थोड़ा सा वीडियो बनाइए कि अगर इसमें कोई हार्डवेयर भी इशू हो सकता है तो उसको कैसे रिपेयर किया जाएगा या उसको कैसे चेक किया जाएगा, उसके बारे में एक वीडियो बना कर दीजिए, ताकि हम लोग जो रिपेयरिंग करने वाले हैं वो आपकी वीडियो के माध्यम से इतना सब चीज़ों के बारे में सीखने को मिल रहा है, बड़ा अच्छा लग रहा है कि मुझे लगता है कि सर आप जितना फ्री में सिखा रहे हैं इतना मुझे कहीं पैसे दे करके भी नहीं सीखने को मिलेगा। तो आज उन्होंने मुझे क्वेश्चन किया हुआ है कि सर हमको USB कनेक्टिविटी के बारे में बताइए ताकि हम लोग इनके बारे में अच्छे से सीख सकें और समझ सकें। तो दोस्तों USB कनेक्टिविटी क्या है, या USB कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम आती है उसको कैसे रिपेयर किया जाता है या उसको चेक कैसे किया जाता है, उसके बारे में आपको वीडियो स्टेप बाय स्टेप देने वाला हूँ। मेरा नाम राघवेंद्र और मैं E-Tech Institute कानपुर से बात कर रहा हूँ, जहाँ पर आपको मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप ऐसा रिपेयरिंग का पूरा टेक्निकली ट्रेनिंग दिया जाता है। ये ट्रेनिंग जो सेंटर जो है ये सागर मार्केट में पड़ता है। ये सागर मार्केट तो हमारा कानपुर सेंट्रल जो रेलवे स्टेशन है उस रेलवे स्टेशन से मात्र 200-300 मीटर नियर अबाउट है। और वहीं पर बहुत ऐसे बच्चे होते हैं जो दूर दूर से दिल्ली, मुंबई, बिहार, झारखंड, एमपी, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, राजस्थान, बहुत दूर दूर से बच्चे हैं जो आज ट्रेनिंग के लिए आते हैं और ट्रेनिंग क्लास ले भी रहे हैं। तो वो अपना आते हैं और आराम से पैदल का रास्ता आराम से सेंटर पर आ जाते हैं और पूरा अपना कंप्लीट ट्रेनिंग लेते हैं। तो आज मैं आपको एक बात और कहना चाहता हूँ कि आज हम लोग USB कनेक्टिविटी के बारे में हम लोग सीखने वाले हैं। तो सबसे पहली बात क्या है USB कनेक्टिविटी का ब्लॉक डायग्राम क्या होता है मैं आपको समझाता हूँ। हमारे पास जो मोबाइल फ़ोन आता है, जिस मोबाइल फ़ोन के अंदर सॉफ्टवेयर डालने के लिए हम लोग यूज करते हैं, वो होता है हमारा USB जैक। ये हमारा USB जैक होता है। इस USB जैक के माध्यम से हम लोग मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर डालते हैं। अब देखिए, मैं आपको USB जैक के थोड़ा सा मैं आपको डिटेल भी बता देता हूँ। ये जो तुम्हारा USB जैक होता है, इसमें सबसे पहली पिन होती है, जिस पिन को हम लोग बोलते हैं VCH। ये चार्जिंग की प्लस पिन होती है, इस पर पाँच वोल्ट सप्लाई आती है। उसके बाद दूसरी पिन होती है DP डाटा प्लस। उसके बाद अगली पिन होती है जिसका मानना होता है DM डाटा माइनस। उसके बाद अगली पिन होती है जिसका नाम होता है USB सेंस। उसके बाद अगली पिन होती है जिसका नाम होता है ग्राउंड। तो आप किसी भी मोबाइल फ़ोन में यदि सॉफ्टवेयर रिपेयर करना चाहते हैं या सॉफ्टवेयर रिपेयरिंग को समझना चाहते हैं तो आपको इन तीन पॉइंटों के बारे में बहुत अच्छे से समझना पड़ेगा। अगर आपके ये तीनों पॉइंट सही हैं तभी आप मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर के प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं या सॉफ्टवेयर के प्रॉब्लम को रिपेयर कर सकते हैं। अगर इन तीनों पॉइंटों की बात करेंगे तो ये हमारे तीनों पॉइंट होते हैं। ये हमारे कौन से पॉइंट होते हैं? डाटा केबल के पॉइंट होते हैं। हमारे मोबाइल फ़ोन में ये सप्लाई हमारी माइनस की होती है। उसके बाद ये सप्लाई हमारी क्या होती है? प्लस की होती है। ये प्लस की सप्लाई जो होती है पाँच वोल्ट होती है। ये पाँच वोल्ट सप्लाई हमारे चार्जिंग आईसी या पावर आईसी के माध्यम से आगे जाती है और चार्जिंग आईसी के माध्यम से पूरे मोबाइल फ़ोन को चालू करती है। उसके बाद फिर हमारे ये पॉइंट होते हैं जिसको हम लोग USB पॉइंट बोलते हैं। ये USB पॉइंट तुम्हारे जो होते हैं सीपीयू से कनेक्ट होते हैं। कहाँ से कनेक्ट होते हैं? सीपीयू से कनेक्ट होते हैं। कई बार ऐसा होता है कंपनी इन पॉइंटों के बीच में कंपनी रेजिस्टेंस भी लगा देती है। ये कंपनी छोटे-छोटे ऐसे ब्लैक कलर के रेजिस्टेंस लगा देती है जो सप्लाई सर्किट फिल्टर करने का काम करते हैं। उसके बाद ये पॉइंट यहाँ से आगे जाते हैं। आगे जाने के बाद ये सॉफ्टवेयर तुम्हारा चला जाता है तुम्हारी अपनी ईएमएमसी आईसी में।
तो जब आप मोबाइल फ़ोन के अंदर डाटा केबल लगाते हैं तो डाटा केबल लगाने से आपका ये सारी जो कनेक्टिविटी होती है, ये तुम्हारी कनेक्टिविटी सीपीयू पे जाती है। कनेक्टिविटी सीपीयू पे जाने के बाद, ये कनेक्टिविटी सीपीयू पे जाने के बाद तब एमएमसी आईसी पे जाता है। मतलब आप किसी भी मोबाइल फ़ोन में यदि आप सॉफ्टवेयर डालना चाहते हैं या मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर रिपेयरिंग करना चाहते हैं तो सॉफ्टवेयर रिपेयरिंग करते समय इस बात का ध्यान देना पड़ता है कि इस कनेक्टिविटी को हम लोग क्या करते हैं, चेक करते हैं। अब देखिए कनेक्टिविटी को क्या चेक करते हैं, मैं थोड़ा सा कनेक्टिविटी चेक करने का तरीका भी मैं आपको समझाता हूँ। ये हमारे पास जो जैक होता है, तो सबसे पहली बात, यदि आपका मोबाइल फ़ोन कंप्यूटर से कनेक्ट नहीं हो रहा है, उसके लिए आप क्या करेंगे, अपने सिस्टम के अंदर डिवाइस मैनेजर में जाएंगे। डिवाइस मैनेजर में देखेंगे कि आपका मोबाइल फ़ोन कंप्यूटर से कनेक्ट हो रहा है कि नहीं कनेक्ट हो रहा है। तो चलिए दोस्तों, मैं कनेक्ट करके दिखाता भी हूँ। मेरे पास मोबाइल फ़ोन है, इसके लिए हमको सबसे पहली बात अपने सिस्टम में चलना पड़ेगा और स्क्रीन से हमको कनेक्ट करना पड़ेगा। जैसे लैपटॉप है, इस लैपटॉप को हम लोग क्या करेंगे, स्क्रीन से कनेक्ट करेंगे और मोबाइल फ़ोन को देखेंगे। हमने इसको लैपटॉप को सिस्टम से कनेक्ट किया। जैसे लैपटॉप को सिस्टम से कनेक्ट कर लेंगे तो सिस्टम से कनेक्ट करने के बाद फिर हम लोग क्या करेंगे, दिस पीसी में जाएंगे, माई कंप्यूटर, ये इस माई कंप्यूटर में जाएंगे। सब लोग नोट करिएगा, माई कंप्यूटर में जाने के बाद आपको मैनेज डिवाइस का ऑप्शन आता है, तो मैनेज डिवाइस ऑप्शन में जाना है। जैसे मैनेज डिवाइस ऑप्शन को ओपन करते हैं तो आपको फिर ये डिवाइस मैनेजर का ऑप्शन खुल जाता है, तो आपको डिवाइस मैनेजर में जाना है। जब आप डिवाइस मैनेजर वाले ऑप्शन में चले जाएंगे तो आपके पास कोई भी मोबाइल फ़ोन आएगा। तो मैं आपको जैसे इस मोबाइल फ़ोन को चेक करके दिखाता हूँ एक बार कि जैसे मेरे पास ये मोबाइल फ़ोन है, इस मोबाइल फ़ोन को हमने ऐसे लगाया, उसके बाद हमने हमारी डाटा केबल है, डाटा केबल को हमने क्या किया, सिस्टम से कनेक्ट किया। सिस्टम से कनेक्ट होने के बाद अगर आपने इस मोबाइल फ़ोन को लिया और मोबाइल फ़ोन को यहाँ पर कनेक्ट करा है, अगर आपने मोबाइल फ़ोन को ऐसे कनेक्ट करा दिया और कनेक्ट करने के बाद यहाँ पर कोई मूवमेंट नहीं होती, तो इसका मतलब है आपका मोबाइल फ़ोन कनेक्ट ही नहीं हुआ। जब दोस्तों मोबाइल फ़ोन कनेक्ट ही नहीं होगा तो क्या उसमें खाक सॉफ्टवेयर डलेगा? तो पहले तो मोबाइल फ़ोन को कनेक्ट होना बहुत ज़रूरी है। तो हम लोग क्या करेंगे, इस मोबाइल फ़ोन को कनेक्ट करने के लिए इसका बटन दबाएंगे, डाटा केबल लगाएंगे। देखिए कनेक्ट हुआ, ये यहाँ पर पोर्ट का ऑप्शन बंद करके आया। अगर आप देखेंगे, थोड़ा सा गौर से करेंगे तो यहाँ पर S P R D diagnostic com seven, थोड़ा सा सर जूम करके दिखाइए बच्चों को, सभी लोगों को, ऐसा पोर्ट बंद करके आएगा। ठीक है, सबको पोर्ट बंद करके आ रहा है, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? फिर से एक बार मैं दिखाता हूं।
हट गया, फिर से लिया, फिर से मैंने देखो मैंने कनेक्ट कराया, कनेक्ट हुआ कि नहीं कनेक्ट हुआ, पोर्ट बन के आया कि नहीं बन के आया, ये इसका मतलब है आपका मोबाइल फ़ोन कनेक्ट हुआ है। एसपीडी कंपनी का सीपीयू लगा है। भाई जब मोबाइल फ़ोन कनेक्ट होगा तभी तो सॉफ्टवेयर डालेंगे ना, नहीं तो सॉफ्टवेयर कैसे डालेंगे। तो ये हमारा मोबाइल फ़ोन कनेक्ट हो गया है। कनेक्ट होने का मतलब होता है इसमें लहर जैसी आती है, अगर लहर आती है तो मतलब आपका मोबाइल फ़ोन कनेक्ट हो गया, मतलब रिफ्रेश जैसा होता है तो आपका फ़ोन क्या हो गया, कनेक्ट हो गया। अगर रिफ्रेश जैसा ऑप्शन नहीं आएगा तो आपका मोबाइल फ़ोन कनेक्ट नहीं हुआ है। तो ये हमारा दोस्तों, ये हमारा जो मोबाइल फ़ोन है ये हमारा कनेक्ट हो गया था। कनेक्ट होने के बाद अगर मान लिया बाई चांस कनेक्ट नहीं होता, <coughs> अगर कनेक्ट नहीं होता तो कनेक्ट ना होने पर सबसे पहला काम आप क्या करेंगे, जो भी मोबाइल फ़ोन है अगर कनेक्ट नहीं हो रहा तो सबसे पहला काम तो आप ये करेंगे, ये यूएसबी जैक है, इस जैक को चेंज करेंगे। जैक को क्या करेंगे, चेंज करेंगे। जैसे आप जैक चेंज कर देंगे तो आपकी प्रॉब्लम क्या हो जाएगी, सॉल्व हो जाएगी। अगर जैक चेंज करने के बाद भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो फिर आप अंदर का जो यूएसबी का लाइन है इनको चेक करेंगे। जैसे ये वाला, इस लाइन में ये चेक करेंगे, जितनी भी सारी पिनें हैं सारी पिनों में आप चेक करेंगे तो यहाँ पर वैल्यू आनी चाहिए। अगर वैल्यू आ रही है तो वैल्यू आने से ये पता चलेगा कि तुम्हारी कनेक्टिविटी है। वैल्यू आने से क्या पता चलेगा कि तुम्हारी कनेक्टिविटी है। मतलब आपके यूएसबी के जो तीन पिन होती हैं, अगर तीनों पिनें आपस में कनेक्ट हो रही हैं तो इसका मतलब है कि आपका मोबाइल फ़ोन कनेक्ट है। अगर आपका मोबाइल फ़ोन कनेक्ट है तो इसका मतलब है आप मोबाइल फ़ोन के अंदर सॉफ्टवेयर डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो तीन पिन होती हैं, तीनों पिनों को हम लोग क्या करेंगे, कनेक्ट कर लेंगे। एक ये पिन, दूसरी ये, तीसरी ये। तीनों पिनों को जब कनेक्ट कर लेंगे तो कनेक्ट करने पर ये तीनों पिनें हमारी सीपीयू से अटैचमेंट हो जाएंगी। इन पिनों का जो कनेक्शन है हमारा सीपीयू से हो जाएगा। <coughs> जब सीपीयू से हो जाएगा तभी हम मोबाइल फ़ोन के अंदर सॉफ्टवेयर डाल सकते हैं। तो हमको कुल मिलाकर इसके लाइन में जो रजिस्टेंस लगी होती है इनको चेक करना पड़ेगा, या इसके लाइन के जो ट्रैक होते हैं उन ट्रैक को बारी बारी से ट्रैक को चेक करना पड़ेगा। जब आप ट्रैक को चेक करेंगे तभी आपकी प्रॉब्लम क्या होंगी, सॉल्व होंगी, तभी उस प्रॉब्लम को हम लोग क्या कर सकते हैं, रिपेयर कर सकते हैं। तो चलिए मैं एक बार फिर आपको दोबारा से समझाता हूँ, अच्छे से क्लियर करता हूँ कि अगर मान लिया तुम्हारा खराब हो जाता तो सबसे पहला काम क्या करना है, जैक को साफ सुफ करें, ये जैक को चेंज करें। जैक चेंज करने के बाद भी प्रॉब्लम सेम रहती है तो आप इससे यूएसबी का लाइन होता है, यूएसबी लाइन को चेक करेंगे। यूएसबी लाइन में आप चेक करेंगे तो सारी लाइनों पर आपको वैल्यू मिलेगी। अगर वैल्यू मिलेगी तो वैल्यू मिलने से आपको ये पता चलेगा कि आपकी लाइनें कनेक्ट हैं। अगर वैल्यू नहीं मिलती तो लाइनें कनेक्ट नहीं होती। आप इसके लाइन में लगे कंपोनेंट को चेक करेंगे, उन पर जंपर मारेंगे, उसको रिपेयर कर देंगे, आपकी प्रॉब्लम क्या हो जाएगी, सॉल्व हो जाएगी। तो इस तरीके से यदि हमारे पास कोई भी मोबाइल फ़ोन आता है तो उस मोबाइल फ़ोन की यूएसबी लाइन को आप चेक करेंगे, यूएसबी लाइन को रिपेयर करेंगे। तो आज मैं और वीडियो के माध्यम से कहना चाहता हूँ कि हमारे पास इस तरीके से मोबाइल फ़ोन में यदि यूएसबी की प्रॉब्लम आती है तो यूएसबी की प्रॉब्लम को हम लोग रिपेयर करते हैं। जैसे एक मेरे पास अभी एक आंसू स्टूडेंट है जो मोबाइल फ़ोन का काम सीख रहा है, सॉफ्टवेयर काम सीख रहा है। उसके बाद एक आईटेल का मोबाइल फ़ोन आया था, एक कस्टमर मार्केट का आया था, उसके मोबाइल फ़ोन में लोगों की प्रॉब्लम थी, उसमें आईटेल लिख करके मोबाइल फ़ोन में खड़ा हो जाता था। तो उस लड़के ने क्या किया कि मोबाइल फ़ोन को लिया, कंप्यूटर से कनेक्ट करा, सॉफ्टवेयर वॉफ्टवेयर लोड किया, बार बार फ्लैशिंग कर रहा, फ्लैशिंग हो ही नहीं रही। जब फ्लैशिंग नहीं हो रही उसको चार्जिंग पे लगा तो चार्जिंग तो बता रहा था, लेकिन वो मोबाइल फ़ोन में फ्लैशिंग नहीं हो रही थी। तो फिर उसने अपने ही मन से ही दिमाग लगाया, उसने मोबाइल फ़ोन का <coughs> जो यूएसबी जैक था उसने यूएसबी जैक को निकाल के फेंक दिया, साफ सुफ किया, नया जैक डाला, फ़ोन को कनेक्ट करा, एक बार में ही पोर्ट बना लिया। जैसे एक बार में पोर्ट बना लिया, मोबाइल फ़ोन को फ्लैश किया, मोबाइल फ़ोन को सॉफ्टवेयर हो गया, लॉक खुल गया और जो लोगों को की प्रॉब्लम थी वो भी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई और पूरा फ़ोन ठीक हो गया। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि किस तरीके से उसने मोबाइल फ़ोन की प्रॉब्लम को रिपेयर किया, तो हमारा कहने का मतलब है कि मुझे लगता है कि कोई भी मोबाइल फ़ोन में यदि सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम हो या हार्डवेयर की प्रॉब्लम हो, किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम आती है तो हमारे जो स्टूडेंट होते हैं वो सारी प्रॉब्लम को पूर्णतया हंड्रेड person तरीके से कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं? उनको काम करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आती, कोई दिक्कत नहीं आती, कोई समस्या नहीं आती, कोई दिक्कत भी नहीं आती। वो आसानी से सारी प्रॉब्लम को रिपेयर कर पाते हैं और सारी प्रॉब्लम को ठीक कर लेते हैं। तो इस तरीके से मैंने आज आपको बताया है कि यूएसबी की प्रॉब्लम आती है, उस यूएसबी की प्रॉब्लम को हम लोग कैसे रिपेयर करते हैं और यूएसबी की प्रॉब्लम को हम लोग कैसे ठीक करते हैं। तो आज की वीडियो में हम लोगों ने सीखा हुआ है कि किस तरीके से हमारे पास जो भी मोबाइल फ़ोन आएंगे उस मोबाइल फ़ोन में यदि यूएसबी कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम आएगी तो उसको हम लोग कैसे रिपेयर करना सीखेंगे। और वीडियो के माध्यम से मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप आपको बताया है और सारी चीज़ों के बारे में मैंने आपको समझाया है। तो वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो में आपको क्या सारी चीज़ें समझ में आई, या आपके कोई भी प्रॉब्लम है या कोई भी किसी भी तरीके के अगर मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग संबंधित अगर कोई पर्सनली प्रॉब्लम है, कोई दिक्कत आ रही है, कोई काम नहीं कर पा रहे हैं या कोई भी दिक्कत आती है, तो आप हमारे नीचे दिए हुए नंबर पर six three nine one seven double one seven double one, six three nine one two double one two double one किसी नंबर पर कॉल कर सकते हैं, संपर्क कर सकते हैं। और मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग के बारे में यदि आप कंप्लीट ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो भी आप संपर्क कर सकते हैं। और वीडियो से संबंधित अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है, कोई दिक्कत आती है, कोई समस्या आती है तो भी आप हेल्प ले सकते हैं और वीडियो के बारे में आप समझ सकते हैं। तो वीडियो से जुड़े रहें और सभी चीज़ों से कनेक्टिविटी करते रहो, प्रॉब्लम को समझते रहें। तो जैसा कि आप वीडियो में देखा पूरा, तो वीडियो में आपको समझ में आया कि नहीं समझ में आया, और मैंने आपको एक एक करके जितने भी सारे मोबाइल फ़ोन आते हैं, सारे मोबाइल फ़ोन की प्रॉब्लम में सॉफ्टवेयर संबंधित मैं आपको वीडियो दे रहा हूँ। और मैं आज बात आपसे कहना चाहता हूँ, एक हमारे पास आज एक लोग आए थे, वो कालपी के रहने वाले हैं। कालपी फ़िलहाल अगर देखा जाए तो यहाँ से 80-90 किलोमीटर दूर है और उन्होंने कहीं एक अलग ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में तीन साल चार साल पहले उन्होंने मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का काम सीखा था। कह रहे सर जी जब मैंने सीखा था तो हम हमारा नौ हज़ार रुपये फ़ीस लगा था और हमने पूरा कंप्लीट मोबाइल फ़ोन का काम सीखा था। हमको दो तीन महीने समय लगा था, दो तीन महीने सीखा था। लेकिन आज भी हम पूरा आई सी वाई सी का काम फिलहाल नहीं करते, खाली काम वो चार्जिंग पिन विन का बस इतना ही काम करते हैं। और सॉफ्टवेयर के लिए हम लोग मोबाइल फ़ोन ठीक कराने के लिए कहीं दूसरी जगह जाते थे, लेकिन आपकी वीडियो के माध्यम से मुझे सॉफ्टवेयर में इतना सारा सब कुछ फ्री में सीखने को मिला है। तो मैं आपको बताऊं सर जी, जब मैंने उस समय पर नौ हज़ार रुपये फीस दे करके जो सीखा था वो इतना मज़ा नहीं मुझे मिला, मुझे आपकी वीडियो के माध्यम से इतना सब कुछ सीखने को मिला। आज जो मेरे पास सीधे आए और सीधे आते ही मुझसे बोला, कहते सर जी मुझे डोंगल चाहिए। मैंने कहा कौन सा डोंगल? कह रहे सर मुझे U M T pro dongle चाहिए जो आपने वीडियो के बारे में आपने डाला हुआ है। तो हमने तुमने वीडियो के माध्यम से सीख लिया। कहते हाँ सर मैंने वीडियो के माध्यम से सीख लिया। और कीपैड ईपैड वाले मोबाइल फ़ोन आते हैं तो मैंने दो चार मोबाइल फ़ोन को तो मैंने सर जी लॉक भी खोल के दे दिया। तो मैंने खुद जब फ़ोन को ठीक किया है तो मुझे लगा कि यार जब मैंने पूरा वीडियो इतना देख चुका हूँ तो क्यों ना यार एक छोटा सा डोंगल है, चार पाँच हज़ार रुपये का डोंगल है, मैं उसको ख़रीद ही लेता हूँ। जब सर मेरे लिए इतना मेहनत कर रहे हैं तो मैं भी एक छोटा सा अगर डोंगल ले लेता हूँ, डोंगल के माध्यम से <clears throat> सारे मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम आने वाली समस्याओं को रिपेयर कर सकता हूँ। तो आज वो आए और अपना डोंगल लिया। डोंगल लेने के बाद वो कह रहे थे सर हमको सिस्टम में थोड़ा सी चलाना आता है, ज़्यादा नहीं आता, तो मेरे सिस्टम में डोंगल इंस्टॉल कर दीजिए। तो हमने एक हमारा जो स्टूडेंट है जो मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का जो कोर्स सीख रहे हैं, तो मैंने बच्चों को बोल दिया, तो उन्होंने क्या किया, उनके सिस्टम पे डोंगल इंस्टॉल कर दिया, प्रॉपर सिस्टम रेडी करके दे दिया। एक वो मोबाइल फ़ोन भी लेकर के आए थे, उन्होंने मोबाइल फ़ोन को कनेक्ट कराया और फट से उस मोबाइल फ़ोन को लॉक खोला। लॉक खोलने के बाद उन्होंने चेक कर लिया कि भाई डोंगल काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। दूसरी बात क्या, जो मैंने सीखा मुझे काम है या काम लायक है भी कि नहीं है। तो बड़ा अच्छा लगा उन्हें। तो उन्होंने खुद खुश हुए, कह रहे सर आप मेरे लिए इतना, हम लोगों के लिए इतना मदद कर रहे हैं, बड़ी अच्छी बात है, और इसी के माध्यम से हम लोग भी सॉफ्टवेयर का काम कर पा रहे हैं या हमारे लिए काम करने के लिए बड़ा मदद साबित हो रहा है। तो मैं कहना चाहता हूँ कि जो लोग ऐसे हैं, जो ऐसे टेक्नीशियन हैं, आज जो सॉफ्टवेयर रिपेयरिंग का काम नहीं करते, अगर वो कंप्लीट सीखना चाहते हैं तो पहली बात तो ट्रेनिंग ले सकते हैं, सबसे पहली बात। दूसरी बात, अगर नहीं ट्रेनिंग लेना चाहते तो घर बैठे वीडियो के माध्यम से बहुत सारी चीज़ों के बारे में सीख सकते हैं। तीसरी चीज़, आपके पास यदि लैपटॉप होता है तो लैपटॉप के माध्यम से आप उस पर प्रैक्टिस कर सकते हैं, और प्रैक्टिस में जो जो मैंने आपको जितना सारा चीज़ सिखाया हुआ है उन सारे सिखाए हुए चीज़ों का आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ये सिखाई हुई चीज़ों का यूज कर सकते हैं और ख़ुद अपने आप को समझ सकते हैं कि मुझे सर के वीडियो के माध्यम से सीखने को मिल रहा है कि नहीं सीखने को मिल रहा है। ये जनरली सी बात है।
अभी हमारे पास बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिन स्टूडेंट का बैच कंप्लीट हो चुका है। पाँच तारीख से पाँच फरवरी या दस तारीख से एक समथिंग नया बैच एक चालू होने वाला है। तो अगर आप में से बहुत ऐसे लोग हैं जो मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग के कंप्लीट कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं या ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो ट्रेनिंग सेंटर को आकर के ज्वाइन कर सकते हैं। और यहाँ पर कंप्लीट बिल्कुल बेसिक लेवल से लेकर के एडवांस लेवल तक की कंप्लीट ट्रेनिंग सीख करके जा सकते हैं। यहाँ पर हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर है, एमएमसी है, प्रोग्रामिंग है, या उसमें आईसी का वर्क है, या ग्लास टच काम्बो का काम है, कुछ भी एनी वन कोई भी प्रॉब्लम आती है, सारी प्रॉब्लम को रिपेयर करने का तरीका आपको सिखाया जाएगा। और मैं आज बात कहना चाहता हूँ कि बहुत उन लोगों से बात करना चाहता हूँ कि जो लोग ऐसे लोग हैं जो एक अभी मेरे पास एक स्टूडेंट है जो हमीरपुर के आज आए हैं, जिन्होंने आज ही मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग कोर्स को ज्वाइन किया हुआ है। आज से ही उन्होंने सीखने का स्टार्ट किया है, शाम को आए हैं। और उनके पापा मतलब उनके फादर सूरत में जॉब करते हैं। तो उन्होंने जब मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का कोर्स उन्होंने तो देखा ही देखा है, उनके पापा ने भी देखा हुआ है कि भाई अगर हमारे बेटे का मोबाइल फ़ोन के लाइन में थोड़ा सा इंटरेस्ट है तो क्यों ना मैं इसको मोबाइल फ़ोन के लाइन का ही काम सिखा दूँ। तो उन्होंने अपने बच्चे को सजेस्ट किया कि ये देखो सर का वीडियो मैं देख रहा हूँ, ये कानपुर के रहने वाले हैं और ये मोबाइल फ़ोन के बारे में दिखा रहे हैं, स्टेप बाय स्टेप सिखा रहे हैं, बच्चों को सिखा रहे हैं। 2012 का पुराना चैनल है और इतने सालों से बच्चों को ट्रेनिंग दे रहे हैं, तो क्यों ना तुम भी बेटा जाओ मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग के बारे में समझो जा कर के सर से। तो वो बच्चा मेरे पास आया और उसने सारा सब कुछ जानकारी लिया, उसको इतना अच्छा लगा कि वो कह रहा है कि पापा मुझे अच्छा लगा, मुझे सारा चीज़ समझ में आया है, मैं दो चार जोड़ी कपड़े मेरे पास हैं और बाकी सर क्या होगा, तो मैंने कहा आप रुकना चाहो तो रुक सकते हो। तो उस बच्चे ने एट ए टाइम डिसीजन लिया, उसके पापा ने पेमेंट ट्रांसफ़र करी और उसका तुरंत उसका एडमिशन हुआ। एडमिशन लेने के बाद आज शाम से ही उसने क्लास अपना स्टार्ट किया। तो मुझे भी बड़ी खुशी की बात होती है कि आप जैसे लोग हैं जो आज बेरोजगार हैं, बेरोजगारी का आलम आजकल के समय पर देखा जाए इतना चरम सीमा पे है, वो चरम सीमा पे इसलिए है ताकि या तो लोगों के पास पैसा नहीं है, या तो लोगों के पास नॉलेज नहीं है, या तो लोगों के पास एक अच्छा हुनर नहीं है। तो आज मैं आपको बताऊं, जो आदमी के हाथ में हुनर है वो सौ परसेंट आदमी कभी ज़िंदगी में बेरोजगार नहीं रह सकता। और मैं जैसे आज मैं एक बात और कहना चाहता हूँ वीडियो के माध्यम से कि मेरे पास बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो आज मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का काम सीख करके अपने मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग की दुकान चला रहे हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ये भी दिखाना चाहता हूँ कि कैसे आज वो मोबाइल फ़ोन की दुकान चला रहे हैं, किस तरीके से सीख करके आज वो मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का काम अच्छे से कर रहे हैं। और एक बात कहना चाहता हूँ वीडियो के माध्यम से कि वो लोग किस तरीके से अपनी अर्निंग कर रहे हैं और कैसा मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का काम कर रहे हैं, कैसा उनको सीखने को मिला, ये सारा एक्सपीरियंस आपको शेयर कर रहे हैं। जैसे मैंने आपको बताया था कि राजीव जी हैं जो मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग की अभी उन्होंने नई नई दुकान खोली हुई है, वो आज मुझे उन्होंने बड़ा आज खुशी के साथ में मुझे बताया कि सर मैं आज पाँच छः दिन हो गया दुकान समथिंग ओपन करे हुए, हफ्ते भर हो गया, लेकिन आज का दिन मैंने खाली आज के दिन मैंने टोटल अठारह सौ रुपये का रिपेयरिंग किया है।
सिर्फ अठारह सौ का, जबकि मैंने दो मोबाइल फ़ोन को लॉक खोले हैं, तीन तीन सौ रुपये लिया, छः सौ रुपया तो मेरा सजी उसी से मोटा आ गया, जबकि मेरा कोई भी एक्सपेंस नहीं लगा। और मैंने चार्जिंग कनेक्टर किया, किसी में काम्बो डाला, किसी में ग्लास चेंज किया, ऐसे करके कि मैंने आज सजी पाँच छः मोबाइल फ़ोन ठीक करें और मैंने टोटल अठारह सौ रुपये प्रॉफिट एरिया की मैंने इनकम जनरेट करी है। तो मुझे सर ऐसा लग रहा है कि मैं इस लाइन में थोड़ा सा अच्छा कर सकता हूँ और उन्होंने मेरे लिए बड़ा धन्यवाद दिया कि सर आपने मुझे जो सिखा करके इस काबिल के लिए खड़ा किया तो बड़ी अच्छी बात है। अगर राजीव जी आप भी अगर वीडियो को देख रहे हैं तो एक मैसेज अपना ज़रूर करना, ताकि लोगों को पता चले कि मैं जो बात बोल रहा हूँ वाकई में सही है कि नहीं सही है, रियलिटी है कि नहीं सही है। आपकी तरफ से मैसेज आना बहुत ज़रूरी है, ताकि आप सब लोग वीडियो के माध्यम से जो देखने को मिल रहा है, समझने को मिल रहा है, सीखने को मिल रहा है, जो सारी जानकारी मिल रही है, वो सारी चीज़ें आपके लिए मददगार साबित हो। और हमारा एक ही मानना है, हमारे लिए सारे स्टूडेंट के लिए तहे दिल से एक ही बात है कि आप सभी लोग सब चीज़, जिस इन सब चीज़ों का एक हुनर लो, अपने हाथ में सीख करके एक अपना अच्छा बिजनेस सेटअप करो, अच्छा काम स्टार्ट करो, ताकि आपको लाइफ में काम करने में कोई प्रॉब्लम ना आए और आप तरक्की के रास्ते पर खूब आगे बढ़ो, खूब अच्छे तरीके से काम करो। और वीडियो में बने रहने के लिए थैंक यू दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, या कोई भी प्रॉब्लम आती है तो हमारे दिए हुए नंबर पर संपर्क करें। हम आपके लिए इतना मेहनत करके अगर आपको वीडियो बनाते हैं, इतना एक एक करके सब आप समझाते हैं, तो आप भी हमारे लिए कहीं ना कहीं मदद ज़रूर करें। मैं आपसे ज़रूर गुजारिश करना चाहूँगा कि वीडियो को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और चैनल से जुड़े रहें। कोई भी अपडेट चाहिए तो आप हमें हमारे नीचे दिए हुए व्हाट्सअप नंबर पर हमको मैसेज करें, या कोई भी प्रॉब्लम आती है, कोई भी दिक्कत आती है, कोई परेशानी आती है तो भी आप हमको मैसेज करें, ताकि हम आपकी मदद कर सकें और आपकी हेल्प कर सकें। वीडियो में बने रहने के लिए थैंक यू दोस्तों।
Yeah.